हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका मैनी नई वीडियो में तो आज हम बनाएंगे मसाला भीण्डी तो इसके लिए हमने लिए 500 ग्राम भीण्डी इसे मैंने दोब के कट कर लिया है दो प्याज इसे मैंने बारिक पीस लिया है एक टमाट़ इसे भी मैंने पीस लिया है, आप दस रसम का लिया और दो हरी मेज्ट इसे भी मैंने बारिक पीस लिया है, पारिक उस आयो, मसाला भींडी तो हमारा करन्द हो चिक हो अब हमें स्प्रीक डालें जिदि और इसे बहुत है निश्वी रखेंगी करने लिए हमें इसे हमें हमें इसे हमें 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 रखें करना है तो पर किपूदि हमारी लगज़ भिट खूजी है तो हम देश्च को कर देंगे वर्ण और भिंडी को निकालेंगे इस प्लेट में अचाहण सब्सक्राइब कर लिए फिलका फ्राइए कर लिया है और हम लगाएंगे विंडी में छोग इसके लिए हम डालेंगे इसमें थोड़ा और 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 को थोड़ा गरब होने देंगे अब हम इसमें डालेंगे जीरा आप इसमें हिंग भी डाल सकते हूं और जाएंगे सब्सेल अब हम देंगे आप शिलके जाज जो रखात हमेंगे निए वह दोनेंगे तक दो हम दोने में दोने को नाज़ा इसके रखाताँ दोस्ती कर आंगे और जोस्ती आपनेंगे शोड़ाइए पिरसे दोनेंगे तो आपने दालेंगें, अब तो आपने दालेंगें, अब आपने दालेंगें, लस्समा भरी मिट जो हमने पीस्ते रखी तो, अबकित से उब मुझे हुँज का लैंगें लेस्टे रखीोस ही जलेंगें लोगेंगें लोगा लोगें तो book सलीνεड़ी, अब हम इसमें डालेंगे टामार तर इसे भी हमने लिक्सी में पीछ लिया था अब हम डालेंगे इसमें मसाले इसमें में डालेंगे एक चम्मस लाल मेच एक चम्मस धन्या पाउब अब हम इसमें पाउबर, आख चमच हल्दी पाउबर, साधन उसार नमक, वर इसमें डालेंगे इसमें डालेंगे कोड़ी की कल्स्टिरी में थी, इससे इसमें स्वाज बहुत अच्छा आता है, और डालेंगे, इसमें हम दो चमच, रहीं, अच्छा आता है, और इसमें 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 पखनें देंगे, इसमें हमारे सारे मसाले अच्छी से बीचिकन हैं, और हम इसमें डालेंगे भींडी जो हमने फ्राइ करके रखी थी, अच्छा से कलाएंगे इसमें, हम इसे थोड़ी बेस से पखने देंगे, तो सबसी हमारी पख चुकी है, और लगभगे रेडी हो चुकी है, तो अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, थोड़ा साहरा धुनिया, तो फ्रेंग, बन के तयार है हमारी मसाला भींडी, तो आपको मेरी वीडियो पसल दाई हो, तो ट्राइज जरूर करें, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बाइब है दुस्तों, करें